एक बार एक किसान ने एक व्यक्ति को भला बुरा कह दिया पर जब बाद में उसे अपनी गल्ती का एहसास हुआ तो वह एक संत के पास गया उसने संत से अपने सबद वापिस लेने का उपाय पूछा संत ने किसान से कहा तुम खूब सारे पंक इकठा कर लो और उन्हें सहर के बीचों बीच जा कर रख दो किसान ने ऐसा ही किया और फिर संत के पास पहुँच गया तब संत ने कहा अब जाओ और उन पंकों को इकठा करके वापिस ले आओ किसान वापिस गया पर तब तक सारे पंक हवा से इधर उधर उड़ चुके थे और किसान खाली हाथ संत के पास पहुँचा तब संत ने उससे कहा कि ठीक ऐसा ही तुम्हारे दवारा कहे गई सब्दों के साथ होता है तुम आसानी से इन्हें अपने मुख से निकाल तो सकते हो पर चाहा कर भी वापिस नहीं ले सकते दोस्तों आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें कोमेंट करके जरूर बताई और ऐसी ही हिंदी वीडियो के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें धन्यवाद